नमस्कार, आप देख रहे हैं News24, आपके साथ मैं हूं रवि ठाकुर। विपक्षी दलों के गठबंधन का नया नाम सामने आ रहा है। विपक्षी दलों के गठबंधन का नाम PDA होगा, देशभक्त लोकतांत्रिक गठबंधन होगा। इस गठबंधन का नाम शिमला की बैठक में नए नाम पर मुहर लग सकती है। PDA मतलब पैट्रियोटिक डेमोक्रेटिक अलायंस। सीपीआई की प्रेस रिलीज में इस नाम का जिक्र किया गया है। तो क्या PDA अब विपक्षी दलों के नए गठबंधन का नाम होगा? हालांकि औपचारिक रूप से इस नाम की पुष्टि नहीं की गई है, लेकिन सीपीआई ने जो अपनी प्रेस रिलीज जारी की है उसमें इस नाम का जिक्र किया गया है। कहा यह जा रहा है कि अगली बार जब शिमला में विपक्षी दल एक बार फिर एकजुट होंगे, एक बार फिर इनकी अगली बैठक होगी, तो इस नाम पर मुहर लग सकती है। नया नाम है PDA. हालांकि PDA का जिक्र अखिलेश यादव ने भी किया था अपने बयानों में, लेकिन उसका मतलब उन्होंने अपने तरीके से निकाला था। अब जो ये PDA का जिक्र सीपीआई की प्रेस रिलीज में किया गया है, इसका अर्थ दिया गया है देशभक्ति लोकतांत्रिक संगठन। तो अब क्या ये माने कि 2024 में जो सियासी जंग होगी उसमें एक तरफ एनडीए होगा और दूसरी तरफ PDA होगा। ये दो तस्वीरें दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। पहली तस्वीर में आप देख सकते हैं जो बैठक हुई थी उसकी तस्वीरें हैं, लेकिन तब नाम की घोषणा नहीं हुई थी। और दूसरी तस्वीर सीपीआई के प्रेस रिलीज की है जिसमें इस PDA का जिक्र किया गया है। चलिए सीधा रुख करते हैं मेरे सहयोगी सौरभ का। सौरभ, आपसे मैं जानना चाहूंगा, लगातार नाम को लेकर चर्चा चल रही थी कि ये जो अलायंस हो रहा है इसका नाम क्या होगा। पहले UPA एक नाम था, लेकिन अब जिस तरह से भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की ये प्रेस रिलीज जारी की गई है उसमें PDA का जिक्र किया गया है, तो क्या इस नाम पर उस बैठक में भी चर्चा हुई थी? अब सिर्फ मोहर लगना बाकी है।
जी बिल्कुल, बैठक में जरूर चर्चा हुई होगी और उसके बाद ही सीपीआई के जो प्रेस कॉन्फ्रेंस प्रेस रिलीज है उसमें इन नामों नामों को रखा गया है। अगर चर्चा नहीं हो हुई होती तो डी राजा अपने प्रेस रिलीज में इस नाम का चर्चा नहीं करते। निश्चित तौर पर इस नाम की चर्चा जरूर हुई होगी और मुझे लगता है कि ये नाम काफी सोच समझ कर रखा गया है, क्योंकि जिस तरीके से लगातार जो बयान आते हैं बीजेपी नेताओं का और कहा जाता है कि ये जो महाजुटान है ये टुकड़े टुकड़े गैंग का है, ये लोग देशद्रोही हैं, तो इसीलिए काफी सोच समझकर यह नाम रखा गया है PDA. इसका मतलब है देशभक्त लोकतांत्रिक गठबंधन। यानी जिस तरीके से लगातार विपक्ष के जो नेता हैं वह कहते हैं कि लोकतंत्र खतरे में है, संविधान खतरे में है, तो काफी सोच समझकर मुझे लगता है कि ये नाम PDA रखा गया है। और अंतिम मोहर जो दूसरी बैठक होगी शिमला में, उसमें जरूर इस नाम को लेकर अंतिम मुहर वहीं लगेगी। जी
लेकिन सौरभ, PDA का जिक्र बेशक सीपीआई की प्रेस रिलीज में आया, लेकिन उससे पहले PDA का जिक्र तो अखिलेश यादव भी कर चुके हैं और अखिलेश ने PDA की परिभाषा कुछ और ही दी है। उन्होंने तो अल्पसंख्यक, पिछड़ा और माइनॉरिटीज का जिक्र इसमें किया था।
जी बिल्कुल, अखिलेश यादव ने PDA का जो जिक्र किया था वो यूपी के संबंध में उन्होंने किया था और ये कहा था कि अगर बीजेपी को हटाना है तो 80 हटाओ, और उन्होंने नारा दिया था कि दलित, पिछड़े और जो अल्पसंख्यक है वो एक साथ हो जाएं तो जरूर हम बीजेपी को यूपी से हटाने में कामयाब होंगे। लेकिन आज यहां पर जो PDA की बात की गई है, जिस तरीके से सीपीआई की जो प्रेस रिलीज है उसमें साफ तौर पर कहा गया है कि जो महागठबंधन जो बनने वाला है उसको लेकर जो बिहार की राजधानी पटना में महाबैठक हुई उसमें निश्चित तौर पर इस पर जरूर बातें हुई होगी। भले अंतिम मुहर नहीं लगी और इसका अनाउंसमेंट औपचारिक रूप से नहीं किया गया, लेकिन जो सीपीआई के प्रेस रिलीज में है उससे साफ है कि जो नया जो गठबंधन बन रहा है उसका नाम PDA ही होगा। और ऐसा हो सकता है कि जो शिमला में बैठक होगी उसमें इस नाम को लेकर यानी PDA को लेकर अंतिम मुहर लगेगी और औपचारिक ऐलान भी होगा। जी।